1400 साल पहले इस किताब में लिखा है ये जमीन इस जियोस्फिर के लिट शेफ अर्जी बैसवी शकल में इनसान पहले समझते थे कि ये जमीन सपाट है चपती है अगर कोई इनसान ने ये साबित किया वो ऐसा फ्रांसिस ड्रेग सन पंदरा सो सततर 1577 when he sailed around the earth जब समंदर पे सफर किये दुनिया के गोल तो फ्रांसिस ड्रेग ने साबित किया कि दुनिया बैजवी है तुरान मजीद में इसका जिकरे 1400 साल पहले तुरान में ला तला फर्माते है तुरे लुख्मान में तुरान में 31 आयत 29 में अल्ला सुभानावताला ने रात को धीरे धीरे आहिस्ते आहिस्ते दिन में तबदील किया और दिन को धीरे धीरे आहिस्ते आहिस्ते रात में तबदील किया ये दिन का रात और रात का दिन आहिस्ते आहिस्ते धीरे धीरे तब्दील होना ये सबूत देता है कि दुनिया बैजवी है अगर दुनिया चप्टी और सपाट होती तो दिन फौरण रात में तब्दील होता और रात फौरण दिन में तब्दील होती अल्ला तलाँ फर्माते है सुरह अजुमर में सुरा नमर 49, आएट नमर 5 में कि अल्ला सुभानाव साला रात को दिन पे लपेटता है और दिन को रात पे लपेटता है गुरान में अरबी लवज है कौवारा जिसके मानी लपेटना जिस तरीके से एक इनसान फेटा सिर पे लपेटता है a person coils the turban on the head उसी तरीके से अल्ला ताला फरमाते है कि रात दिन पे लपेटी जाती है और दिन रात पे लपेटा जाता है ये दिन का रात और रात का दिन पे लपेटना उसी वक्त पॉसिबल है जब दुनिया बैजवी है अगर दुनिया चप्टी और सपाट होती तो ये मुम्किन ना होता पुरान मजीद में अल्ला ताला फर्माते है सुरे नाजियात में सुरा नमबर 89 चप्टर 79 आयत नमबर 30 में और उसके बाद अल्ला सुभाना वताला ने जमीन को पहलाया पिछोना जैसे तहा के एक मानी है पहलाना और दहा के दूसरी मानी आता है अर्बी लव्ज धुया से जिसके मानी है बैजा जिसके मानी है अंडा और हम जानते है के दुनिया गोल है पैजवी है और हम ये भी जानते है आज कि दुनिया पूरे तरीके से गोल नहीं है वो उपर और नीचे से from the pose it is flattened उपर और नीचे से चप्टी है जिसे हम कहते हैं अंग्रेजी में जियो स्फियरिकल इन शेप अर्जी बैजवी और ये लफ जो दहाहा है वो आम अंडे के लिए नहीं है आम बैज़े के लिए ने खुसूसन शुतुर मुर्ग के अंडे के लिए शुतुर मुर्ग के बैज़े के लिए और जब हम देखते हैं शुतुर मुर्ग का बैज़ा अंडा इस जियो स्फियरिकल इन शेप अर्जी बैजवी के शकल में है आप सोच सकते है 1400 साल पहले इस किताब में लिखा है कि ये जमीन ये धर्ती इस जियोस्फेरिकलिन शेप अर्जी बैजवी शकल में